तो वो अभी फ़ोन किया था उसको, हम फ़ोन किए, फ़ोन तो नंबर ब्लॉक मारा है, ब्लॉक कर देता है तुरंत से। कुछ भी ऐसा होता है ना, पहले नंबर ही ब्लॉक मारता है, और हम ज़्यादा उसको जब दो तीन बार फ़ोन करेंगे नंबर ब्लॉक मार देगा। और व्हाट्सएप में मैसेज करोगे वहाँ भी ब्लॉक मार देगा। अभी बोला कि अब शाम को आएंगे अपना मैनेज कर लो, है ना। मैं बहुत मतलब मैं इतना थक गई हूँ ना कि मैं अब मैनेज नहीं कर सकती हूँ। और मुझे लोगों का दुनिया का परवाह नहीं है, बिल्कुल नहीं है। क्योंकि जब इंसान को खाने जैसी चीज़ें भी अगर अवेलेबल नहीं करा ना, तो वैसे लोग के बारे में इंसान को नहीं सोचना चाहिए, और मैं नहीं सोचूंगी। आज मेरे घर में खाना बिल्कुल नहीं बनेगा क्योंकि बज गया बारह और अब मेरे पास इतना अवेलेबल मतलब शक्ति नहीं बचता है कि इस हालत में इतना मेंटली परेशान होने के बाद मैं वापस किचन जाऊँ और फिर से कुछ बनाऊँ। कुछ है भी नहीं कि मैं बच्चों को रूखा सूखा भी खिलाऊंगी। मतलब इतना ज़्यादा मैं परेशान हो जाती हूँ, मैं बता नहीं सकती हूँ। इंसान इतना घटिया, और मैं बहुत कुछ सोची हूँ, बहुत कुछ, और अब मैं करूँगी क्योंकि इंसान को कब मैं नहीं समझ में आता है। अभी मैं इसके लिए अच्छा अच्छा चीज़ें दिखाती हूँ ना वीडियो में, तो इसके बाद ये यही करता है। और कुछ लोग कहते हैं इज्जत क्यों नहीं करती हो, काहे इज्जत करें, क्यों इज्जत करें? तुम इज्जत करो, तुम्हारे घर वाले तुमको सब अवेलेबल कराते होंगे, हमको नहीं कराता, हम इज्जत नहीं करेंगे। और हाँ, इज्जत खरीदा नहीं जाता, इज्जत कमाया जाता है, और इस ये गंवा चुका है ना। मैं इसका इज्जत करती हूँ ना इसके घर वालों का, ना इसके गांव वालों का। अब तो गांव वाले भी हराम ज़्यादा हो गए मेरे लिए, कुत्ते हो गए हैं। अगर तुम लोग में इतना दम है ना तो इसके घर वालों को इसके गांव से धक्के मार के बाहर कर दो, क्योंकि ये लोग ना समाज में तो बहुत इज्जत से रहते हैं, लेकिन इसका जो करता है ना करनी, उसके वजह से हम और हमारे बच्चों का जिंदगी नरक बन जाता है। कौन बोला था इसको? हम नहीं बोला। राधे राधे दोस्तों, preetychourasiyavlog में आप सभी का स्वागत है। दिव्यांगता भी साथ में वरदान है। कैसे आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो बहुत सारा ब्लॉग में मेरे को प्यार से रहते हुए देखते हैं एक दूसरे। कल का मैंने एक ब्लॉग डाला तो उसमें मुझे घुमाते हुए देखा गया। मत, मतलब जो कैमरा में मैं दिखाती हूँ वही चीज़ें कैद हो पाती है, और बाकी चीज़ें मैं कभी-कभी नहीं दिखाती हूँ। लेकिन मैं कैसे सिचुएशन से गुजरती हूँ ना, कभी-कभी लगता है मैं दिखाऊँ आप सभी को, अपनी स्थिति बताऊँ, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं ना बैड कमेंट करते हैं। बैड कमेंट करना करिए, लेकिन हाँ ये भी देख लीजिए कि अगला किस सिचुएशन में है और मेरे कमेंट से उस पर कैसा असर होता है नहीं होता है। मगर कोई किस तरीके से किस दौर से गुजर रहा है ये कोई नहीं जानता है। मानती हूँ कि आपकी ज़िंदगी में किसी भी चीज़ का कमी नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ना जो, जो तकलीफ़ में उसको आप लोग और तकलीफ़ पहुँचाइए। तो कहना ये है दोस्तों कि अभी आज है सोमवार, और नहीं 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 सोमवार नहीं, आज है शनिवार।
और मैं इतनी परेशान हूँ, मैं बता नहीं सकती हूँ। कल हमारे घर में कोई सब्ज़ी नहीं थी, पूरा खाली है स्टैंड, और ये सब आया था बेचने के लिए, आई थी। तीन दिन हो गया, ये तीन दिन से है। तो हम ज़्यादा तो हमारे यहाँ खाना बनता नहीं है। आलू आप लोग देख रहे होंगे पीछे बिल्कुल छोटा छोटा है, और ये वही आलू है जो मम्मी मेरी आई थी तो लेके आई थी, यहाँ पे थी तब। ये लगभग पंद्रह बीस दिन की बात हो रही है तब की है। उसके बाद से ये आलू वालू बाकी चीज़ें कभी नहीं ला रहा है। महीना मिल गया है लेकिन राशन का एक परसेंट ख्याल नहीं है। अभी मेरे घर में कुछ भी नहीं बना है, मैं बनाई नहीं हूँ, क्योंकि रात का जो बासी रोटी थी था, रात से ही इसने बकवास करना शुरू किया। ऑफिस से आया और जस्ट स्टार्ट कर दिया। बाद में बताती हूँ कि एक्चुअली हुआ क्या था। बगल में दोस्तों घर का गृह प्रवेश है, तो ये लोग ना पूरा दिन हम सब हम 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 लोग को नहीं बोला कि पूजा है घर में आइएगा चाहे कुछ भी, तो हम नहीं बोला गया, तो हम कुछ भी नहीं बोले। ये शाम को आया, जैसे आया रात के साढ़े आठ नौ बजे, इसको आई उसके घर की जो लेडीज़ है घुसी रहा था और इसको बोला, बोली कि चलिए खाना खा लीजिए। ये आया, इसने बोला कि आते हैं प्रसाद लेके। मैंने कहा कि हम सब भी घर में रहते हैं, हम लोग को तो नहीं बोला और तुमको बोला, तो तुम्हारा जाना क्या सही है? तुम्हारा इज्जत और क्या मेरा इज्जत सेम नहीं है? हम भी तो इंसान है। तुम बाहर था, हम घर में थे, अगर उसको पूछना रहता तो मुझे और मेरे बच्चों को पहले भी पूछ चुका होता, लेकिन वो लोग तुमको पूछा और तुम जा करके हमको और बेइज्जती पूछा। ठीक है, वो अपना काम किया, तुम्हारा भी तो कुछ ड्यूटी है, लेकिन इसको कुछ मत। उसी बात पे इतना बकवास करा, इतना बकवास करा, रात का खाना ना मैं खाई ना बच्चे खाए, कोई नहीं खाया। और वो इस रूम में सोया, हम लोग उस रूम में। सुबह उठा, हमको नहीं मालूम था रात में ये क्या सामान लाया नहीं, क्योंकि इसको हम लिस्ट लिख के भेजे थे, मतलब मैसेज करे थे, सिर्फ एक कटहल का सब्जी, टमाटर और धनिया पत्ता, ये तीन चीज़ मंगाए थे। उसमें से मेरे घर में टमाटर नहीं है, कटहल मंगाया। अभी सीज़न का पहला बार हम ये खाने जा रहे हैं और घर में हमारे कोई चीज़ भी नहीं है। ऐसा नहीं है कि आलू बहुत सारी चीज़ है तो अगर वो चीज़ नहीं आया तो उसके जगह में हम कुछ खा लें। हमारे यहाँ कुछ भी नहीं है। रोज़ मैं मैनेज कर रही हूँ, रोज़ मैं कभी इससे ज़्यादा चीज़ मंगाती नहीं हूँ, दो टाइम का सब्जी भी नहीं मंगाती हूँ, एक ही मंगाती हूँ। और टमाटर लाया नहीं। मैं जब अभी किचन में आई मेरा माथा ख़राब हो गया इतना ज़्यादा कि मैं क्या खिलाऊंगी बच्चों को। अगर टमाटर हो, अभी बच्चा मेरा कमज़ोर हो गया क्योंकि दो चार दिनों से ये दूध भी नहीं लेके आ रहा था, पैसा नहीं है बोल करके, तो बाबू को मुश्किल से हम किसी तरह दाल भात एक दो टाइम खिला रहे थे, तो उसका शरीर घट गया। अभी खिचड़ी बनाने का वापस शुरू किए हैं और दो चार दिनों से चावल भी नहीं है मेरे घर में, बहुत मुश्किल से हम खाना खाते हैं, कुछ इसको नहीं दिखता है, कुछ नहीं है। सूट बूट पहनेगा ऑफिस निकल जाएगा, सिर्फ सूट बूट क्या सूट करता है। घर में अगर काम कर रहे हैं जिसके लिए, उसको अगर चीज़ें ही अवेलेबल नहीं कराएंगे तो वो किस काम का।
मैंने जब अभी आर्गूमेंट करा, निकल गया ऑफिस, मीटिंग है, लेट हो रहा, चला गया। अब मैं क्या बनाऊंगी, अभी बज गया ग्यारह, एक छोटा बच्चा है, अब गर्मी का दिन आ गया, हमारे घर तक धूप रहता है बहुत जोर जोर शोर से, और मैं दिन भर मतलब अभी से लेके दो बजे तक बच्चों को लेके उस कमरे में बंद रहती हूँ और बाहर नहीं निकलने देती हूँ, और दो बजे के बाद मैं काम स्टार्ट करती हूँ। तो जो खाना बनाने का प्रोसेस रहता है मैं सुबह कर लेती हूँ। अब बताइए मैं इधर देखूँ उधर देखूँ क्या करूँ। अब ये चला गया ऑफिस, अब जब मैं फ़ोन करी इसको तो क्या कहता है, एक दिन बिना टमाटर के मैनेज कर लो। मैनेज करना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हमारे पास और भी कुछ चीज़ें होनी चाहिए ना कि जिसको खा करके मैं जिंदा रहूँ, चाहे मेरे बच्चे को रख पाऊँ। कुछ भी नहीं है घर में, अब कुछ भी नहीं, मेरा बाहर जाना पॉसिबल नहीं है। क्या इतना कोई लापरवाह होता है, हमको नहीं पता कि इतना ज़्यादा। और आप लोग जो बैड कमेंट करने आते हैं भर भर के, यार स्थिति भी देखा करिए कि किसको कमेंट करना चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए। तुम लोगों का तुम कुछ भी नहीं बिगाड़ रखे, फिर भी तुम लोग को इतना प्रॉब्लम होता है। मेरा मन ना अंदर से रोता है यार कि मैं कैसे अपने तकलीफ बयां करूं, मतलब कि बाकी चीज़ें तो है ही नहीं मेरे पास। कम से कम अगर आदमी खाने का चीज़ भी ना दे तो कितना अजीब लगता है, नहीं? दो पल खाना खाता है आदमी तो जिंदा रहता है। मैं ये सारी चीज़ें अभी मैं थोड़ी देर पहले ना वीडियो नहीं बना रही थी, मैं उस रूम में थी, चली गई थी, बेटी को पढ़ा रही थी, लेकिन फिर मैं सोची कि जो चीज़ है वो तो दिखाना पड़ेगा ना। हो सके एक दिन मैं इन सारी चीज़ों को भूल जाऊंगी कहीं अगर, लेकिन मुझे भी तो याद रहेगा कि हाँ मैं किस दौर से गुजरी हूँ और कहाँ कहाँ कितने लोगों के बैड कमेंट और कि, क्या क्या सफ़र करा है मैंने, कितने दिन भूखे रहना पड़ा है, कैसे कैसे मैंने वक्त गुजारा है। कम से अभी बोला है मीटिंग ख़त्म करके आएगा, मैं दिखाऊंगी आप लोगों को और सुनाऊंगी कि वो क्यों इतना लापरवाही करता है। बोला है मीटिंग खत्म ख़त्म करके, बहुत मैंने उसे सुनाया, ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो ऐसे ही आ रहा है, वो पूरा मैनेज करने के लिए बोल रहा था जो हम मैनेज नहीं कर सकते हैं, खाने को लेकर के नहीं कर सकते, बाकी चीज़ें तो मैनेज कर ही रहे हैं। तो जैसे आएगा मैं बताऊंगी आप लोगों को, दिखाऊंगी। तो यहाँ पे इसको पढ़ाने के लिए बैठा है, ये पढ़ रही हूँ, होमवर्क कर रही हूँ ट्यूशन का, और बाबू यहाँ पे सो गया है। कितना मुश्किल से हम संभाल रहे हैं सारी चीज़ों को, ये हम समझते हैं ना। आप लोग घर में बैठ के बस गलत गलत उल्टा सीधा बोलते हैं। मेरी लड़ाई कभी भी कपड़ा वपड़ा चूड़ी वूड़ी को लेकर के नहीं होता है। अब जो चीज़ मैं नहीं सकती हूँ कहीं जाने के लिए, मेरे पास कोई है ही नहीं। अब आदमी ऐसा नहीं है कि आप सब इतना नहीं करते होंगे अपने घर में, हर कोई करता है। क्या अपने आप बीवी बच्चों को खाने का चीज़ दे करके बाहर नहीं निकलते हैं?
क्या ऐसा मांग लेते हैं हम जिसके लिए आदमी को ध्यान में नहीं रहता है और बड़ी आसानी से बोल भी देता है, ध्यान में नहीं रहा, एक दिन बिना टमाटर के मैनेज कर लो। बात मैनेज करा जाता है, उसके लिए करा जाता है जो अलग से कभी इस चीज़ का भरपाई करता हो। ये कभी भरपाई नहीं करता है, इसके लिए आप जितना सोचिए ये कभी नहीं सोच सकता है, इतना स्वार्थी है। मैं बताती हूँ, अगर हमारा कपड़ा बाहर धूप पे पड़ा है ना, इसका भी कपड़ा रहेगा और हमारा भी कपड़ा रहेगा। हमारा मीन्स कि मेरा और मेरे बच्चों का और इसका। इसकी ऐसी हैबिट है ना, बाहर से आएगा ना कपड़ा में धूप लग रहा है, इसका कपड़ा खराब हो जाएगा, ये सिर्फ अपने कपड़े उतार के लेके आएगा, मगर अलग से अगर और कपड़ा है ना दोस्तों, उसको उतार के नहीं लाएगा। मतलब ऐसी है, इसको दिखता नहीं है, चीज नहीं दिखता है। अगर हम लेके आ रहे हैं तो यहाँ पे सारा कपड़ा हम सारा लाएंगे ना, कि सिर्फ अपना लाएंगे। बहुत इतना लापरवाह है ना, मैं बता रही हूँ, शादी कर करके इसने बोझ बना बन गया है मेरे पे, ये बोझ बना हुआ है, मैं बोझ नहीं हूँ, बोझ ये है। अकेले इस हाल में दो दो बच्चे संभालना, घर का काम करना और कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है। अगर कल को मेरी ज़िंदगी में कुछ समय अच्छा आता है और मैं अगर इन जैसों को धक्के मार के घर से बाहर निकाल दूँ तो क्या गलत करूँगी, और यही करूँगी। आप अभी जो बैड कमेंट कर रहे हैं ना, भविष्य में आप सब देखोगे, आप सब देखोगे, क्योंकि मैं झूठी नहीं हूँ, मैं बहुत मैनेज कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा। अभी बताइए, अभी ला करके भी देगा, देख लीजिए कितना बज गया, ग्यारह बजने जा रहा है। और इतना बजे मैं क्या खाना बनाऊंगी, हमको ये बताइए। अभी ये सोया हुआ है, अभी चीज़ रहता तो अभी मैं बना करके आराम से निश्चिंत होके बैठी रहती। और हाँ, अपना घर में बच्चों को खिला, अभी बासी खाना खाए हैं हम और बेटी, जो रात में नहीं खाए तो वही खाना खा के बासी सब्जी थोड़ा मोड़ा और फेंक दिए और बैठे हुए हैं। अभी दूसरी बार के खाने के लिए बच्चों का नहीं है, हम तो भाई भूखे ही रह रहे रोज, लेकिन इन लोगों को क्या खिलाएंगे। एक दो घंटे बाद तो कुछ देना होगा ना। ना फल रहता है घर में, ना बिस्किट रहता है, ना कोई भी चीज़ रहता है। ऐसा ऐसा आदमी दुनिया में होता है, मैं बता नहीं सकती हूँ। मैं सोची भी नहीं थी कि इतना लोग ऐसे भी ख़त्म रहते हैं कि एक छोटा सा बच्चा के लिए नहीं सोचेगा कि अगर इमरजेंसी में उसको भूख लग जाएगा तो क्या उसको आदमी भात ही खिलाएगा, क्या उसको रोटी ही खिलाएगा, दाल ही खिलाएगा? और बच्चे को कुछ अलग से खाने का मन नहीं करता है। आपके भी घर में बच्चे होंगे, कुरकुरे, लेस, चाहे समथिंग समथिंग कितना कुछ खाता होगा। अब मेरे बच्चे बिल्कुल नहीं, मजबूरी में इन लोग को हम दाल पिला पिला के जिंदा रखते हैं। दाल दाल बनाते हैं, बच्चों को दाल पिलाते हैं मार थूर के। इन लोग को भी तो स्वाद बदलने का जरूरत है। अभी होली आ रहा है, अभी देखिएगा हमको होली नहीं मनाने देगा, ऐसा ही कर करके बकवास करके मेरा होली भी खराब करेगा।
और तो और अगर इस तरह का सिचुएशन रहेगा ना, उसके बाद आप इसको एक से दो बार ये ऑफिस पहुंच जाएगा ना, उसके बाद शेर बन जाता है। दस बार भी फ़ोन करोगे ना आप, आपका फ़ोन काट करके और आपका नंबर ब्लॉक मार देगा। इतना घटिया लड़का है, इतना घटिया, इतना हरामी आदमी है। मैं इसकी कभी इज्जत नहीं करती हूँ ना कभी करूँगी। और मैंने जितना दिन भी इज्जत करा ना, मुझे अफसोस है, मुझे बहुत पछतावा है कि मैंने इसका इज्जत क्यों करा। ये इज्जत का हकदार नहीं है। इतना घटिया इंसान है। कितना लोग शराफत का चोला पहन करके कितना क्या क्या करता है, मैं कैसे बताऊं आप लोगों को। हुँ? और इसके घर वाले, इसके घर वाले, इसके गांव वाले एक नंबर के हरामी है सब। इसके गांव वाले भी जो मेरा बैड कमेंट करते हैं ना, इसका घर गांव वाला ही है सारा हराम ज्यादा लोग, छछूंदर लोग। अरे चूतिया अभी नहीं दिखता है तुम लोग को रे हराम खोर लोग। हाँ, मेरा बोलना तुम लोग को दिख जाता है नहीं? अभी घर में मेरी क्या स्थिति होती है हराम ज्यादा तुम लोग को पिछले कई वीडियो में दिखाते हैं रे छछूंदर लोग। हाँ, तुम लोग का घर में खाली आटा और गेहूं और चावल उगता होगा हराम ज्यादा लोग, तुम लोग काहे नहीं पहुंचा देता है रे? हाँ, गली सुनाई देता है तुम लोग को। और किन स्थिति से पैर दिखता है मेरा, मादर चोद, गाली देंगे तुम लोग को, हम बहुत गाली देंगे। कोई इतना तुम लोग से गुस्सा लगा हुआ ना, इतना ज्यादा कि मत पूछो। तुम लोग जो समाज सेवी करने का निकले हो ना, तुम लोग को समाज सेवा हम अच्छा से करवा देंगे। तुम लोग टमाएंगे, तुम लोग गाँव आएंगे और तुम्हारे घर, इसका घर तो जाएंगे ना, इसकी माँ का हेकड़ी निकाल देंगे। खुद खा रही है और इन बच्चों को हम कैसे खिलाते हैं, कैसे देखते हैं, सो नहीं दिखता तुम लोग को। हाँ, जब तेरा बेटा देता था नंबरी तो बहुत अच्छा लगता था लेने में। अभी तुम काहे ली नहीं ली रहती तो भी हमारा बच्चा लोग भी दूध दाल खाना पीना सब खा रहा होता। हाँ? घर तुम अभी पिछले कुछ महीनों से बना है, उसके पहले तुम्हारे बेटा पे कौन सा लोन था, कौन सा लोन था, तब कहाँ जाता था पैसा? हमको इसका हिसाब चाहिए। तुम लोग को छोड़ दिए हम तो तुम लोग एकदम खा पी के शान से पड़े हुए हो अपने घर में इकट्ठे ज्वाइंट फैमिली लेकर के। हाँ, और तुम्हारे घर के बच्चे भूखे हैं, प्यासे हैं, तुम लोग को दिखता नहीं है? हाँ, शर्म नहीं आता ना तुम लोग को, बेहुदा लोग। अभी आएगा ना तेरा बेटा, अभी तो आने तो तुम लोग को बताएंगे। लड़ते इसलिए लड़ते हैं, इसके लिए लड़ते हैं। घंटा फर्क पड़ता है हमको तुम लोग क्या बोलोगे नहीं बोलोगे, मैनेज करते रहेंगे और तुम लोग घर में बैठ के ऐश करोगी। पिछला संडे को आप लोग देखे होंगे कि मैंने इसको साइकिल बनवाने बोला था। कोई काम कहिएगा ना कि अच्छा करता होगा, मैं साइकिल का बिना कहे पूछे जो बैलेंस वाला होता है ना, उसको उठवा दिया ऊपर में। अभी क्या ये बच्चे बिना बैलेंस के साइकिल चला पाती है? एक तो टाइम निकाल करके इसे लड़ वड़ के भेजते हैं बनाने के लिए, और ये क्या करता है, खराब करके ले आया। अभी ये तो पड़ा हुआ है साइकिल, अभी ये चला नहीं रही, इसमें बैठ भी नहीं पा रही, क्योंकि ये साइकिल सीधा से खड़ा नहीं होता है, ऐसे खड़ा रहता तो बैलेंस के वजह से अब ऐसे गिर जाता है। वो कब बैठेगी इसमें और कैसे बैठेगी, तो वो गिर सकता है। और ये कुछ भी नहीं समझेगा, कुछ नहीं। इसके गलती, इसके लापरवाहियों का जो ना भुगतान हम तीनों कर रहे होते हैं। अभी घर में हमारा टीवी नहीं है, है ना, अभी गर्मी का दिन आ गया, ठंड था तो बच्चे दिन भर इधर उधर घूमते थे, कोई दिक्कत नहीं था। अभी यहाँ तक देखिए, यहाँ तक धूप रहता है, यहाँ तक बाबू सोया है, इसके लिए हम दरवाज़ा खोल के बैठे हैं, नहीं तो अभी से लेकर के बारह एक दो बजे तक ये दरवाज़ा मेरा पूरा बंद रहता है, जब तक कि बाहर धूप कम ना हो जाए तब तक हम लोग कमरे में बंद रहते हैं। इसको जरा भी समझ में आता है कि कितना मुश्किल से बेचारी बच्चा जो इतना शैतानी करता है, इसको कंट्रोल में करके बंद कमरे में एक बच्चे को आप कब तक रख सकते हैं। ना इसके पास कोई टॉयज है, ना ही तो कुछ है ऐसा कि जिसको देख करके ये इंगेज रहे। फोन है, मैं फ़ोन में वीडियो भी नहीं दिखा सकती हूँ क्योंकि मैं वीडियो अपलोड करती हूँ तो सारा नेट ख़त्म हो जाता है, उसके बाद मेरे पास बचता कुछ भी नहीं है। मैं कैसे इन बच्चों को घर में रखती हूँ बंद करके और ख़ुद भी कैसे रहती हूँ। अभी चीज़ें नहीं है, अभी वो कब मैं बनाऊंगी खाना, मेरे पास कोई एक आदमी नहीं है कि सोसाइटी से मेरे बच्चों को पकड़े। जब तक मैं उस रूम में खाना बनाती हूँ, इस रूम का ये दरवाज़ा नहीं खोल पाता, टाइट, वहाँ का खोल लेता है, निकल जाता है। कभी किचन में बाल्टी में हाथ डुबा देता है, कभी कहाँ क्या करता है, कभी चाकू ले लेता है, कभी कुछ कर लेता है। चक्कर आता है मुझे बताते बताते, मैं क्या क्या बताऊँ और किनको किनको समझाऊँ, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती हूँ यार। कुल मिला के बस यही है, नंबर ब्लॉक करके भी रखा है, मैं कितना भी फ़ोन कर रही हूँ ब्लॉक करके, अभी आराम से ऑफिस में मीटिंग अटेंड कर रहा होगा। अभी पैसा आया है, एक तारीख को इसका सैलरी गिर जाता है, उसके बाद इसका कुछ दिनों तक नौटंकी रहता है, जब तक कि पैसा ख़त्म ना हो इसका कंटिन्यू चलता है। फिर मुझे ये आदमी बिल्कुल नहीं समझेगा, जब इसके पास पैसा ख़त्म हो जाएगा, अ, सारा मैनेजमेंट ख़त्म, कुछ नहीं, घर का ना नाश्ता करेगा, बना के रखोगे ना आप, बोले मैं खा लूँगा बाद में, मुझे लेट हो रहा है, निकल जाएगा, नहीं खाएगा, क्यों, पैसे हैं, बाहर में कुछ खा लेगा। अपना तो ये सारा चीज़ पूरा कर रहा है, कपड़े ले लेगा, खाना खा लेगा, सब। अगर कहीं मैनेज कर रहे हैं तो वो हम और मेरे बच्चे, बस यही कहानी है और कुछ नहीं है। और हाँ, जिनको मेरा मजाक उड़ाना है, आप सब उड़ाओ मजाक, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मगर मेरे साथ जो है मैं वही दिखाऊंगी। अच्छी चीज़ें होती है मैं दिखाती हूँ, बुरा होता है वो भी दिखाऊंगी। और आप लोग देखो मत देखो, ये वीडियो मेरे लिए ही रहेगा। हो सके मैं भूल जाऊँ सबकी हरकत, मेरे में आदत है ऐसा, मैं बहुत इमोशनल हूँ, मैं तुरंत किसी की बातों में आ जाती हूँ, बेवकूफ़ बन जाती हूँ। यही सारी चीज़ें हैं जो रहेगी ना तो मुझे इसका हर समय याद रहेगा कि ये मेरे साथ कैसा कैसा किया है, और एक समय बाद टीट फॉर टैट मैं ज़रूर करूँगी।
अब मैंने बहुत कुछ सोच लिया, मैंने यहाँ तक सोच लिया है कि अब मैं क्या, अब आज भर, आज ही मैंने सोचा था, लेकिन आज छोड़ करके नेक्स्ट टाइम अगर ये इस तरह का लापरवाही करेगा ना, ये तो करेगा ही करेगा। मैं दोनों बच्चों को, मैं आप लोग के सामने भी कह रही हूँ, मैं दोनों बच्चों को ना ये कमरे के अंदर बंद करके बाहर से ताली लगा करके और इसके ऑफिस निकल जाऊंगी, और ऑफिस निकल करके वहां पे दोनों भाई, उस भाई का भी ऑफिस जाऊंगी और इसका भी ऑफिस जाऊंगी, क्योंकि दोनों ही उतना ही जिम्मेदार है। मेरी जिंदगी बर्बाद करने के पीछे दोनों भाई का हाथ है और अब इसके परिवार का और कुछ गांव वालों का भी है। अब मैं वहां जाके दोनों के भाई ऑफिस में इतना हंगामा करूंगी, हर एक आदमी से पूछूंगी क्या आप सब अपने घर में ऐसे ही करते हैं अपने परिवार के साथ, हर किसी से सवाल करूंगी, हर किसी से। और मैं ना फोन बंद करके और ना भाग जाऊंगी, कहाँ भागूंगी मैं, खुद के साथ क्या करूंगी ना ये कोई नहीं जान पाएगा, क्योंकि अब मैं यही सोच रखी हूँ, मैं एकदम थक चुकी हूँ, बिल्कुल थक चुकी हूँ। डुअल रूप ना मैं इसका झेला नहीं जाता मुझे, एकदम नहीं। तो वो अभी फ़ोन किया था उसको, हम फ़ोन किए, एक तो नंबर ब्लॉक मारा है, ब्लॉक कर देता है तुरंत से। कुछ भी ऐसा होता है ना, पहले नंबर ही ब्लॉक मारता है, और अब ज़्यादा उसको जब दो तीन बार फ़ोन करेंगे नंबर ब्लॉक मार देगा, व्हाट्सएप में मैसेज करोगे वहाँ भी ब्लॉक मार देगा। अभी बोला कि अब शाम को आएंगे अपना मैनेज कर लो, है ना। मैं बहुत मतलब मैं इतना थक गई हूँ ना कि मैं अब मैनेज नहीं कर सकती हूँ, और मुझे लोगों का दुनिया का परवाह नहीं है, बिल्कुल नहीं है। क्योंकि जब इंसान को खाने जैसी चीज़ें भी अगर अवेलेबल नहीं करा ना, तो वैसे लोग के बारे में इंसान को नहीं सोचना चाहिए, और मैं नहीं सोचूंगी। आज मेरे घर में खाना बिल्कुल नहीं बनेगा क्योंकि बज गया बारह, और अब मेरे पास इतना अवेलेबल मतलब शक्ति नहीं बचता है कि इस हालत में इतना मेंटली परेशान होने के बाद मैं वापस किचन जाऊँ और फिर से कुछ बनाऊँ। कुछ है भी नहीं कि मैं बच्चों को रूखा सूखा भी खिलाऊंगी। मतलब इतना ज़्यादा मैं परेशान हो जाती हूँ, मैं बता नहीं सकती हूँ। इंसान इतना घटिया, और मैं बहुत कुछ सोची हूँ, बहुत कुछ, और अब मैं करूँगी, क्योंकि इंसान को कब मैं नहीं समझ में आता है। अभी मैं इसके लिए अच्छा अच्छा चीज़ें दिखाती हूँ ना वीडियो में, तो इसके बाद ये यही करता है। और कुछ लोग कहते हैं इज्जत क्यों नहीं करती हो, काहे इज्जत करें, क्यों इज्जत करें? तुम इज्जत करो, तुम्हारे घर वाले तुमको सब अवेलेबल कराते होंगे, हमको नहीं कराता, हम इज्जत नहीं करेंगे। और हाँ, इज्जत खरीदा नहीं जाता, इज्जत कमाया जाता है, और इस ये गंवा चुका है ना। मैं इसका इज्जत करती हूँ ना इसके घर वालों का, ना इसके गांव वालों का। अब तो गांव वाले भी हराम ज्यादा हो गए मेरे लिए, कुत्ते हो गए हैं। अगर तुम लोग में इतना दम है ना तो इसके घर वालों को इसके गांव से धक्के मार के बाहर कर दो, क्योंकि ये लोग ना समाज में तो बहुत इज्जत से रहते हैं, लेकिन इसका जो करता है ना करनी, उसके वजह से हम और हमारे बच्चों का जिंदगी नरक बन जाता है। कौन बोला था इसको? हम नहीं बोले थे, हमने बोले थे ना, वो हमको जरूरत है ऐसे घटिया आदमी का। अभी मैं यहीं पे वीडियो वीडियो एंड कर रही हूँ, लेकिन मैं बहुत कुछ सोची हूँ, मैं करूँगी तो ज़रूर आप लोग तक वीडियो पहुँचाऊंगी।